मदिर प्रदेश बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन जानी MPBSC ने क्लास 12 के रिजल्ड की घोशना करने का एलान कर दिया है बोर्ड अब MPBSC 12 रिजल्ड दोहजार एक्टिस को 29 जुलाई को दोपहर 12 बचे ऑफिशल अनौस्मेंट के बाद जारी कर देगा क्लास 12 के सभी स्टुडेंट से मदिर प्रदेश बोर्ड की ऑफिशल वेबसाइट mpresults.nic.in और mpbac.nic.in पर अपना रिजल्ड चेक कर सकेंगे ज्यादतर एक्जाम बोर्ड की तरह MPBSC ने भी COVID-19 पैंडिमिक की दूसरी लहर के कारण एक्जाम कैंसिल कर दिये थे जिसके बाद बोर्ड के दौरा रिजल्ड तैयार करने के लिए एक assessment policy बनाई गई थी जिसके तहत क्लास 12 को उनके क्लास 10 के best 5 subjects की performance के आधार पर क्लास 12 के marks दिये जाएंगे आईए अब आपको बताते हैं कि आपको result आने पर कैसे अपना result चेक करना होगा सबसे पहले आपको mpresults.nic.in या फिर mpbac.nic.in पर visit करना होगा जिसके बाद आपको एक link मिलेगा जहाँ पर mp12 result 2021 दिखा होगा जैसे ही आप उस link को click करते हैं वैसे ही वो एक नए page पर आपको ले जाएगा जहाँ पर आपको पूछी गई information लिखनी होगी जैसे कि role number या फिर जो भी details आपसे पूछी जाती हैं आपको वो mention करना होगा आपको अपनी details को verify करना होगा फिर submit पर click करना होगा जैसे ही आप submit click करते हैं वैसे ही MPBSC class 12th result आपकी screen पर display हो जाएगा जिसे आप download भी कर सकते हैं या फिर उसका print out भी ले सकते हैं for future references इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ भी share करें और subscribe करें